हेलो दोस्तों, you are welcome to our YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम एक अमेरिकन पोएट Robert frost के द्वारा लिखी गई एक बहुत ही फेमस पोएम को डिस्कस करेंगे, जो है stopping by woods on a snowy evening. Robert Frost basically known for the realistic depiction of rural life in his poetry, यानी कि Robert frost जो होते हैं रूरल लाइफ को किस तरह से डिस्क्राइब करते हैं अपनी पोएट्री में, इसी के लिए फेमस हैं। And he had been given four Pulitzer Prize for the poetry. इनको चार पुलित्जर प्राइज़ दिया गया था पोएट्री के लिए। ये जो प्रेजेंट पोएम है इसको Robert frost ने 1922 में 1922 में 1922 में कंपोज किया था और इसे पब्लिश किया था 1923 में न्यू हैम्पशायर वॉल्यूम में। इस पोएम का राइम स्कीम है A A B A, B B C B, C C D C, D D D D. ये इसकी राइम स्कीम है और इस पोएम को आयम्बिक टेट्रामीटर में लिखा गया है रुबैयत स्टैंजा में। रुबैयत स्टैंजा को क्रिएट किया गया था एडवर्ड फिट्जगेरल्ड के द्वारा और इन्होंने इस स्टाइल को अपनाया था हकीम उमर कय्यम के खय्यम के द्वारा। तो ये रहा छोटा सा इंट्रोडक्शन इस पोएम के बारे में। अब हम शुरू करते हैं अपनी आज की इस पोएम को। तो फर्स्ट स्टेंजा में पोएट कहता है, whose woods these are I think I know, his house is in the village though, he will not see me stopping here to watch his woods fill up with snow. Poet कहता है कि हुज वुड्स, यहाँ पे वुड्स की मीनिंग बेसिकली जंगल होता है, जब वुड में एस लगा देते हैं तो मीनिंग जंगल हो जाता है। Whose woods are these are I think I know, poet कहता है कि ये जंगल किसके हैं, मुझे लगता है कि मैं जानता हूँ। His house is in the village though, अगरचे उसका घर गांव में है। He will not see me stopping here to watch his woods fill up with snow, वो मुझे नहीं देख पाएगा कि मैं यहाँ पर ठहरा हुआ हूँ और उसके जंगल को देख रहा हूँ जो कि बर्फ़ से ढका हुआ है। ये हमारा पहला स्टेंजा रहा। सेकेंड स्टेंजा में पोएट कहता है my little horse must think it queer. यहाँ पर देखिए लिटिल हॉर्स के लिए थिंक का प्रयोग किया गया है, पोएट यहाँ पर पर्सनिफिकेशन का प्रयोग कर रहा है। कहता है my little horse must think it queer, मेरा जो छोटा घोड़ा है उस वो ज़रूर सोचेगा कि ये अजीब बात है। To stop without a farm house near, कि मेरे मालिक एक ऐसी जगह पर रुके हुए हैं जिसके आसपास में कोई भी फार्म हाउस नहीं है। Between the woods and frozen lake, और यहाँ पर ठहरे हुए हैं जंगल और फ्रोजन लेक के बीच में। The darkest evening of the year, और बेसिकली ये जो समय होता है वो रात का होता है। तो पोएट कहता है ये जो इवनिंग था यानी कि रात का समय था, darkest evening of the year यानी साल की सबसे काली रात थी।
ये हमारे दो स्टेंजा हो गए। अगले स्टेंजा में पोएट कहता है he gives his harness bell a shake. Harness bell यानी कि जो हॉर्स उसका है वो अपनी बेल को बजाता है, हिला करके घंटी को बजाता है। He gives his harness bell a shake, वो अपनी घंटी को हिला करके बजाता है। To ask if there is a mistake, ये पूछने के लिए कि क्या मेरे मालिक से कोई गलती तो नहीं हो गई है। यहाँ पर भी पोएट पर्सनिफिकेशन का प्रयोग कर रहा है। हॉर्स के लिए आस्क का प्रयोग किया जा रहा है। आस्क बेसिकली हम व्यक्ति के लिए यूज़ करते हैं और पर्सनिफिकेशन में क्या होता है कि ऐसी क्वालिटी जो किसी व्यक्ति की होती है उसको नॉन लिविंग थिंग्स के साथ या एनिमल्स के साथ हम एसोसिएट कर देते हैं तो वहीं पर हो जाता है पर्सनिफिकेशन। तो यहाँ पर भी पर्सनिफिकेशन का प्रयोग किया गया है। To ask if there is some mistake यानी कि क्या मेरे मालिक से कोई गलती हो गई है। The only other sound the sweep of easy wind and downy flake, और कहते हैं वहाँ पर या तो एक तो आवाज़ इसके बेल की सुनाई देती थी और उसके अलावा जो आवाज़ सुनाई देती थी वो स्वीप की थी, यानी कि जो धीरे धीरे हवाएं चल रही थी उसकी आवाज़ें सुनाई देती थी। अगले स्टेंजा में पोएट कहता है द वुड्स आर, ये लास्ट स्टेंजा है, the woods are lovely dark and deep, यानी वुड्स मीन्स जंगल है, बहुत ही लवली हैं, आकर्षक हैं, डार्क हैं और बहुत ही घने हैं। But I have promises to keep, लेकिन मैंने बहुत सारे वादे किए हैं पूरे करने के लिए। And miles to go before I sleep, and miles to go before I sleep. Sleep की मीनिंग यहाँ पर बेसिकली डेथ, यानी कि मरने से पहले मैंने बहुत सारे वादे किए हैं जो मुझे मुझे पूरा करना है। वो सारे वादों को मरने से पहले मुझे पूरा करना है। पोएट यहाँ पर ये कहना चाहते हैं। तो ये रही हमारी आज की पोएम। हमें उम्मीद है कि आपको समझ आई होगी। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then take care, have a good time.